Welcome to your maths class. बेटा ये सेवन्थ के मैथ्स का जो आपका सिक्स्थ चैप्टर चल रहा है the triangle and its properties, इसमें ये आपका सिक्स्थ वीडियो लेक्चर होगा। आ, इसमें जो टॉपिक लिया हुआ आपने वो है आपके पास टू स्पेशल ट्रायंगल्स कि आपके पास आइसोसेलेस एंड इक्विलेटरल ट्रायंगल के बारे में आपने पढ़ना है, ठीक है। फर्स्ट हम इक्विलेटरल ट्रायंगल के बारे में पढ़ेंगे। A triangle in which all the three sides are of equal length is called an equilateral triangle. कि ऐसी ट्रायंगल जिसकी तीनों की तीनों साइडें इक्वल हों उसको हम क्या बोलते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल। यहाँ पे देखो मैंने एग्जांपल ली है आपके पास ए बी सी, ये आपके पास एक ट्रायंगल है, इसकी ए इसकी हर एक साइड एक दूसरे के इक्वल है, मीन्स तीनों साइड इक्वल हैं। यहाँ पे दिया हुआ मैंने here in triangle A B C, A B equal to B C equal to A C, तीनों साइड इक्वल हैं, तो therefore A B C is an equilateral triangle. Also जो आपके पास एंगल बनेंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल में, जो तीन एंगल बनेंगे आपके पास, angle A, angle B, angle C, अगर आप तीनों का मेजर लोगे तो तीनों ही इक्वल होंगे। ये इन तीनों का मेजर कितना होगा, सिक्सटी डिग्री, मीन्स इसका भी सिक्सटी डिग्री होगा, ये भी सिक्सटी डिग्री, ये भी सिक्सटी डिग्री, मीन्स तीनों एंगल कितने हैं, ये भी sixty, angle A, measure of angle A, measure of angle B and measure of angle C, तीनों क्या है सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तीनों का सम कितना हुआ वन एट्टी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल कौन सी ट्रायंगल होंगी जिसमें कोई दो साइड है उसमें इक्वल होंगी, ठीक है। क्या होगा यहाँ पे, triangle in which two sides are of equal length is called an isosceles triangle. कि ऐसी ट्रायंगल जिसमें कोई दो साइड इक्वल होंगी उसको हम क्या बोलेंगे, आइसोसेलेस ट्रायंगल। यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल ली हुई है आपके लिए, ट्रायंगल ड्रा की हुई है ए बी सी, जिसमें ए सी और बी सी जो है ये इक्वल हैं, ठीक है। In triangle A B C, A C equal to B C, ये ए सी के इक्वल नहीं होंगी, ठीक है। ए बी और बी सी हो सकते, सॉरी ए सी और बी सी इक्वल हैं, लेकिन ये दोनों ए बी के इक्वल नहीं है, ठीक है। A C equal to B C, therefore triangle A B C is an isosceles triangle. इसमें एक चीज़ आपको और याद रखनी है, जो आपके पास ये आ रही है साइड कौन सी है, ये बेस वाली साइड जो, तो जो बेस एंगल होंगे ना, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों भी यहाँ पे इक्वल होंगे, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास property of a triangle based on sides. अब आपके पास, अगर आपके पास तीन साइड दी गई हों और आपको कोई पूछे कि क्या इन तीन साइड से आप ट्रायंगल बना सकते हो, ड्रा कर सकते हो या नहीं, तो आप कैसे बताओगे, ठीक है। आपको क्या करना होता है, देखो पहले आप प्रॉपर्टी पढ़ लेते हैं, उसके बाद बताता हूँ मैं आपको। Drawing of a triangle with given side is possible if sum of the length of any sides, any two sides of a sorry any two any two sides of a triangle is greater than the third side क्या है बोल रहा है कि अगर आपके पास तीन साइड गिवन दिए हैं, वो कब आप उनसे एक ट्राइंगल ड्रा कर सकते, कब पॉसिबल है कि आप उनसे ट्राइंगल ड्रा कर पाओगे, जब उन दो कोई दो साइड का सम तीसरी से बड़ा होगा, ठीक है। If A B and C are three sides of a triangle then A B plus B, sorry A plus B कितना होगा, ये ग्रेटर होगा सी से, और बी प्लस सी ये ग्रेटर होगा ए से, ए प्लस सी ग्रेटर होगा बी से। कहने का मतलब है कि आप कोई दो साइड का सम लोगे वो तीसरी से बड़ा होगा, फिर आप इन दोनों का साइड का सम लो तो इससे बड़ा होगा, और इनका सम लो तो इससे बड़ा होगा, ठीक है। अगर इनमें से कोई भी साइड एक कंडीशन ना बन पाए, इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी ना हो पाए, ठीक है, तो सेटिस्फाई ना हो, तो आपके पास वो ट्राइंगल नहीं बनेंगे, ठीक है। यही लिखा हुआ है यहाँ पे, if any of three relation does not hold then no triangle is possible. कि अगर इन तीनों रिलेशन होल्ड नहीं कर रहे हैं, अगर तीनों रिलेशन में एक भी कोई ग्रेटर देन या यहाँ पे इक्वल टू का साइन आ रहा है या लेस देन का साइन आ गया, तो यहाँ पे वो ट्राइंगल पॉसिबल नहीं होगी, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का पता चल गया आपको, जिसकी तीनों साइडें हो, आइसोसेलेस जिसमें दो साइड इक्वल होती हैं, और प्रॉपर्टी कौन सी होगी कि अगर आपके पास तीन साइड गिवन है, ट्राइंगल कब पॉसिबल होगा, जब दोनों किसी किन्हीं दो साइड्स का सम लोगे तो वो तीसरी से बड़ा होगा, ठीक है। सेम क्वेश्चन आपके पास एक्सरसाइज 6.4 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपके पास, is it possible to have a triangle with the following sides. आपके पास तीन साइड दी हुई हैं, आपको पूछा है क्या ये ट्राइंगल पॉसिबल होगी, आप इसे ड्रा कर पाओगे। देखो यहाँ पे given sides are two three and two centimetre, three centimetre and five centimetre. अब आप क्या करोगे, दो साइड का सम लोगे, पहले हमने पहली दो साइड का सम लिया, टू प्लस थ्री कितना हुआ फाइव, ये क्या इक्वल टू फाइव है, ग्रेटर देन फाइव नहीं आया, ये two plus three greater than five नहीं है, इक्वल टू फाइव आया। थ्री प्लस फाइव ये ग्रेटर देन टू होगा, फिर आप लोगे फाइव प्लस टू ये ग्रेटर देन थ्री से। देखो यहाँ पे फर्स्ट जो है आपके पास first condition greater than two plus three greater than five नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे आपके पास पॉसिबल नहीं होगा कि आप ट्राइंगल ड्रा करोगे। तो because of first it is not possible to draw a triangle, ठीक है। सेकंड देखो, अब आपके पास सेकंड क्वेश्चन है, take any point O in the interior of a triangle P Q R is O P plus O Q greater than P Q. आपको क्या कह रहा है कि आपके पास एक ट्राइंगल दी है उसने पी क्यू आर, उसके सेंटर में कोई, उसके अंदर आपने एक पॉइंट ले लिया, ठीक है, ये वाला पॉइंट, क्या नाम दिया ओ। अब आपको बताना है क्या O P plus O Q greater than होगा पी क्यू से। देखो यहाँ पे आपके पास ट्राइंगल ये आ गया आपके पास ओ पी क्यू, ये ट्राइंगल है, तो इनकी दो साइड का सम जो होगा तीसरी से बड़ा होगा। तो देखो यहाँ पे ये दोनों साइड हैं ओ पी और ओ क्यू, ये तीसरी साइड है, तो ये O P plus O Q greater than होगा पी क्यू से, ठीक है। Yes, O P plus O Q greater than P, P Q because sum of the uh, length of any two sides of triangle O P Q is always greater than the third side. वो मैंने आपको बता दिया कि जो दो साइड का सम होगा ट्राइंगल की वो तीसरी से बड़ा होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके पास, A M is an is a median of a triangle ABC is AB plus BC plus CA greater than 2am। आपको क्या बोल रहा है कि अगर आपके पास एक ट्रायंगल है ABC, उसमें जो आपका AM है वो मीडियन है, तो आपको प्रूफ करके बताना है AB plus BC plus CA ये ग्रेटर देन होगा किससे, 2am के, ठीक है। देखो गिवन क्या दी हो, AM is a median of triangle ABC, ये आपको गिवन है कि ट्रायंगल में जो AM है ये मीडियन है। टू फाइंड, आपको फाइंड क्या करना है, क्या A B plus B C plus C A greater than two A M है या नहीं, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। प्रूफ देखो, in triangle A B M, अगर हम ट्राइंगल लें ए बी एम, ठीक है, A triangle A B M, A B plus B M, A B plus B M किससे बड़ा होगा, ए एम से, है ना। A B plus B M greater than A M, क्यों, वही साइड आ गई भाई, sum of two length of two sides of a triangle is always greater than the third side, कि दो साइड का सम लोगे तो वो तीसरी से बड़ा ही होगा, ये हो गया। अब दूसरी ट्रायंगल लें अगर हम यहाँ पे देखो ए सी एम, इसमें अगर A C plus C M करें तो वो ग्रेटर देन फिर ए एम से होगा, है ना। A C plus M C greater than किससे हुआ, ए एम। इक्वेशन सेकंड मान लिया इसको और इसको इक्वेशन फर्स्ट, ये भी सेम वैसा, दो साइड का सम तीसरी से बड़ा। अब हम फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को ऐड करेंगे तो क्या होगा, जो लेफ्ट हैंड साइड पे है वो लेफ्ट हैंड साइड पे ऐड होगा, जो राइट आर एच एस में वो आर एच एस में ऐड होगा, ठीक है। तो क्या होगा, A B plus B M, ये आ गया आपके पास A B plus B M, और ये आपके पास आ गया A C plus M C, ठीक है, और आगे ए एम ए एम दोनों के साथ, ठीक है। A B plus B M plus M C plus A C equal to A M plus A M कितना हुआ, टू ए एम, तो ये आ गया ए बी और B M plus M C, देखो यहाँ पे क्या है, B M plus M C कितना होगा, बी सी। क्यों ये इक्वल क्यों है, क्योंकि ये मीडियन है ए एम, तो ये क्या करेगा, इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा। यहाँ पे ये बी एम होगा और ये एम सी, दोनों इक्वल हैं। अगर B M plus M C को ऐड करोगे तो क्या बनेगा, बी सी। सेम आ गया, B M plus M C कितना हुआ, B C plus A C greater than two A M, hence A B plus B C plus A C greater than two M. यही हमने प्रूफ करना था। थैंक यू बेटा।